जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में एक बार फिर स्वागत है। मित्रों, आज जो विषय मैं लेकर आई हूँ वो है नवरात्र की पूजा। देखिए, आज का समय ऐसा है कि सभी जितने भी लोग हैं उनके पास समय का बहुत अभाव रहता है। तो जो नवरात्र की पूजा का जो विधान होता है वो बहुत लंबा भी होता है और बहुत छोटा भी होता है, क्योंकि माँ भगवती आदिशक्ति अंबिके स्वयं दुर्गा सप्तशती में ये कहती हैं कि विधि को जानकर या ना जाने हुए किसी भक्त के द्वारा किया हुआ जप, तप, जाप आदि मैं बहुत प्रसन्नता के साथ ग्रहण करती हूँ। ये माँ का स्वयं का वाक्य है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि आप भाव के साथ जो भी माँ के लिए पूजा, जप, तप कुछ भी करेंगे तो माँ उसको प्रसन्नता से ग्रहण करेंगी। चाहे आपकी विधान में थोड़ी बहुत अगर त्रुटि भी है तो माँ भगवती आपको उसके लिए क्षमा करेंगी। तो इसी के लिए मैं आपके साथ एक ऐसा विधान शेयर करना चाहती हूँ जो बहुत ही छोटा है और जो पूर्ण फल देने वाला है। तो उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। देखिए, नवरात्र, प्रथम नवरात्र जो होता है वो माँ शैलपुत्री का होता है। तो उस दिन नवरात्र का प्रारंभ होता है। तो उस दिन सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक पटरे पर, लकड़ी के पटरे पर या बाजोट पर माँ की स्थापना करनी होती है। तो आपको एक बाजोट या पटरा लेना है जिसको आपको गंगा जल से शुद्ध कर लेना है, अर्थात गंगा जल छिड़क कर साफ कपड़े से उसको शुद्ध कर लेना है। फिर उसके बाद आप उसके ऊपर लाल या पीला कपड़ा बिछाएं। उसके बाद कपड़ा बिछाने के बाद में आपको उस उस पटड़े पर या बाजोट पर माँ भगवती की या तो प्रतिमा या कोई फोटो उस पर स्थापित करनी है। लेकिन स्थापित करने से पहले आप उसको भी गंगा जल के द्वारा शुद्ध कर लें। गंगा जल छिड़क कर कपड़े से साफ करके आपको वो प्रतिमा उस बाजोट पर रखनी है या उस पटरी पर रखनी है। फिर उसके बाद आपको घट स्थापना करनी है। घट स्थापना करने के लिए आप किसी भी प्रकार के कलश, जैसे कि कोई स्टील का हो या तांबे का हो या पीतल का हो, और अगर वो भी ना हो तो मिट्टी का हो। सबसे श्रेष्ठ तो मिट्टी का होता है क्योंकि वो बिल्कुल शुद्ध होता है और वो हर व्यक्ति उसे आसानी से ले सकता है। तो अगर मिट्टी का है तो आप मिट्टी का रख सकते हैं, माँ तो सब कुछ स्वीकार करती हैं। तो आपको उस कलश में सबसे पहले गंगा जल डालना है और गंगा जल डालने के बाद आपको उसमें स्वच्छ जल डालना है। जल डालने के बाद आपको उस कलश को मोली से बांध देना है और उसके बाद उस कलश पर स्वास्तिक का निशान बनाना है।
और उसके बाद उस कलश के अंदर, देखिए डालने को तो बहुत चीज़ होती हैं, हल्दी की गांठ होती है, पाँच या सात अनाज होते हैं, गोमती चक्र होते हैं, कमल गट्टे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन मैं आपको ऐसी चीज़ बताऊँगी जो बहुत बहुत ही सूक्ष्म होगी, छोटी होगी और बहुत ही आपको आसानी से मिल जाएगी और जिसमें कोई ज़्यादा खर्च भी नहीं होगा, क्योंकि माँ के हर प्रकार के भक्त इस संसार में है, कोई समर्थ है, कोई असमर्थ है। तो मैं सबके लिए बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास कुछ भी ना बन पड़े तो आप उसमें थोड़े से चीनी के दाने और एक सिक्का, या तो एक रुपये का हो या दो रुपये का, वो आपको उसमें डालना है और कलश की स्थापना करनी है। उसके बाद आपको अशोक या पान के पत्ते से उस कलश को ढक देना है और उसके ऊपर एक कच्चा नारियल लेना है। कच्चा नारियल जिसको आप या तो चुनरी से या कलावे से लपेट देंगे, उस नारियल को आपको उस कलश के ऊपर स्थापित करना है। उसके बाद में अब आपको ये करना है कि अब आप अखंड ज्योत लगाने की तैयारी करें। अगर आप अखंड ज्योत लगाते हैं और अगर आप अखंड ज्योत नहीं जलाते हैं तो आप ऐसे ही सुबह शाम माँ की ज्योत लगा करके पूजा कर सकते हैं। अगर आप अखंड ज्योत लगाते हैं तो आपको इसका विधान भी पता होगा। और अखंड ज्योत जो लगाई जाती है वो देशी घी की लगाई जाती है। अगर देशी घी में भी अगर गाय का घी हो तो वो सर्वोत्तम होता है। और अगर इन दोनों में से कोई चीज़ नहीं है तो आप तिल के तेल की भी अखंड ज्योत लगा सकते हैं। और अगर तिल का तेल भी नहीं है तो आप सरसों के तेल की अखंड ज्योत लगा सकते हैं। और उसमें जो बाती का प्रयोग किया जाता है वो मोली की बाती होती है जिसका प्रयोग किया जाता है, जिसको कलावा भी बोलते हैं। तो उसकी बाती आप उसमें लगाएँ। लेकिन विशेष चीज़ों मैं आपको बता रही हूँ, आपको वो जोत लगाने से पहले उसमें एक लौंग का जोड़ा डालना है। और लौंग का जोड़ा डालने के बाद और जब आपके अखंड जोत तैयार हो जाएगी तो उसमें आपको माँ भगवती का ध्यान करना है और माँ से प्रार्थना करनी है कि माँ आप इस जोत में निवास करें और आप स्वयं इस जोत की रक्षा करें। हो सकता है मैं कभी इधर उधर हो जाऊँ या मेरा ध्यान हट जाए तो आप मेरी जोत की रक्षा करना। तो ऐसा कहने से माँ भगवती आपकी जोत की रक्षा करेंगी और अगर जोत में जरा सी भी कोई परेशानी होगी तो माँ आपको तुरंत याद दिलाएँगी कि जाकर जोत देखो। ये मेरा खुद का अनुभव है। तो उसके बाद में आपको जोत प्रज्वलित करनी है। जोत प्रज्वलित करने के बाद आपको जो जोत लगानी है, उसके नीचे चावल या गेहूँ का आसन देना है। सबसे पहले या तो गेहूँ या चावल, उसके आसन पर ही वो जोत स्थापित करनी है, क्योंकि दीपक बिना आसन के नहीं होता। तो अगर आप ऐसे ही दीपक जलाते हैं सुबह शाम की पूजा के लिए तो उसके लिए तो आसन की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप अखंड ज्योत जला रहे हैं तो उसके लिए आसन की आवश्यकता पड़ती है। तो उसके नीचे आपको चावल या गेहूँ का आसन ज़रूर देना है। फिर उसके बाद अब आपको माँ की प्रतिमा को लाल या पीले रंग की चुनरी अर्पण करनी है, अर्थात उनको चुनरी उड़ा देनी है। फिर उसके बाद आप माँ की प्रतिमा को तिलक करें और माँ को तिलक करने के बाद उसी उंगली से जिससे आपने माँ को तिलक किया था, उसी उंगली से स्वयं को भी तिलक करना है। और उसके बाद में अगर आपके पास श्रृंगार का कोई सामान है, जैसे बिंदी है, सिंदूर है, मेहंदी है, कोई भी एक श्रृंगार है, पाँच श्रृंगार है, जो भी है आपके पास अगर आप लाए हैं तो वो माँ को आप अर्पण ज़रूर करें, क्योंकि माँ को श्रृंगार का सामान बहुत पसंद है और माँ इसको बहुत प्रसन्नता के साथ ग्रहण करती हैं। फिर उसके बाद में आपको माँ को एक पान का पत्ता, जो ये पान आता है, जिस पत्ते पर पान को लगाया जाता है, एक पत्ता आता है, वो पान का पत्ता, उस पान के पत्ते पर आपको एक लौंग का जोड़ा भगवती माँ दुर्गा के नाम का और एक लौंग का जोड़ा महाकाली के नाम का, अर्थात दो जोड़े लौंग के, दो दो लौंग आपको उस पान के पत्ते पर रखनी है। दो छोटी इलायची हरे रंग की जो आती है वो रखनी है और एक सुपारी आपको उस पत्ते पर रखनी है। और ये सामग्री रखने के बाद में वो पत्ता आपको माँ को अर्पण करना है, जो माँ के भोग स्वरूप भी होता है। तो माँ उसको ज़रूर ग्रहण करती हैं, क्योंकि जो पान, लौंग, सुपारी और इलायची, ये माँ के मुख्य भोग होते हैं, माँ भगवती दुर्गा के। तो ये आपको उनको अर्पण करना है। फिर उसके बाद माँ को लाल रंग के पुष्प चढ़ाएँ। माँ को दो पुष्प, लाल रंग का कोई भी पुष्प वो प्रिय होता है, लेकिन सबसे अत्यधिक प्रिय गुलाब का और गुड़हल का पुष्प माँ को बहुत प्रिय होता है। अगर ये दोनों हैं तो अति उत्तम है। इसके अन्यथा अगर कोई लाल रंग का फूल है तो आप वो माँ को अर्पण करें। उसके बाद माँ को आप नैवेद्य अर्पण करें। नैवेद्य में आप कोई भी फल एक प्रकार का, दो प्रकार का या पाँच प्रकार का यथा सामर्थ्य। देखिए बात मैं बार बार कहती हूँ कि आप कोई भी कार्य करें अपनी सामर्थ्य के अनुसार करें। माँ कोई सामान की आपके भोग की भूखी नहीं होती, माँ केवल भाव की भूखी होती है। लेकिन हमारा मन होता है कि हम उनकी सेवा करें अलग अलग वस्तुओं के द्वारा। तो ये वस्तुएँ हम अपने भाव के अनुसार उन्हें अर्पण करते हैं। तो आप भाव के साथ जो भी आपके पास उपलब्ध है, आप उन्हें अर्पण करें। नैवेद्य में आप फल अर्पण कर सकते हैं या मावे की बनी कोई भी मिठाई अर्पण कर सकते हैं। और अगर ये भी संभव ना हो तो पंचमेवा आप माँ को अर्पण कर सकते हैं। और अगर किसी की पंचमेवा की भी सामर्थ्य नहीं है तो आप माँ को मिश्री अर्पण कर सकते हैं, अर्थात उनको भोग स्वरूप मिश्री दे सकते हैं। उसके बाद में आपको अपना संकल्प करना है नवरात्रि के व्रत का, जिसमें आपको अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपना गोत्र, अपना घर का पता और अपना शहर का नाम और भारत देश का नाम लेना होता है। और माँ से प्रार्थना करनी होती है कि माँ, मैं आपके नवरात्र के व्रत का संकल्प कर रही हूँ और आप मेरे व्रत की रक्षा करना और नौ दिन तक मेरा व्रत खंडित ना हो पाए, आप ऐसी मुझ पर दया करना और मेरे व्रत की रक्षा करना। जब आप इस तरह संकल्प करके माँ से प्रार्थना करते हैं तो माँ आपके व्रत की रक्षा करती हैं और उसमें कोई भी प्रकार का विघ्न नहीं आने देती, कोई त्रुटि नहीं आने देती। ये मेरा स्वयं का अनुभव है। तो संकल्प करने के बाद में आपको भगवती का ध्यान करना है। उसके बाद आपको माँ की पूजा करनी है। माँ की पूजा में आप कुछ भी कर सकते हैं। देखिए, जो नवरात्र में विधान होता है वो दुर्गा सप्तशती के पाठ का होता है, लेकिन समय कम होने के कारण हर व्यक्ति सप्तशती का पाठ नहीं कर सकता। तो इसके लिए आप सबसे सरल दुर्गा चालीसा का पाठ करें और या फिर एक दुर्गा कवच की अलग से पुस्तक भी आती है, या फिर आप दुर्गा कवच का पाठ करें। ये मैं आपको बिल्कुल सरल विधि बता रही हूँ। पाठ करने के बाद भगवती की आरती आप जरूर करें, जय अम्बे गौरी। और इस आरती को आपको गा गा कर करना है और पूरे भाव के साथ करना है। उसके बाद में आपको एक कार्य जरूर करना है, आपको माँ की ज्योत प्रकट करनी है और ज्योत प्रकट करने के लिए आपको एक उपले की आवश्यकता होगी। आपको उपले की अंगियारी करनी है, जिसको कंडा भी बोलते हैं। तो वो अंगियारी करने के बाद में आपको उस पर देसी घी डालना है जब अंगियारी तैयार हो जाए। और घी डालने के बाद में आपको माँ की जोत प्रकट करनी है, माचिस से, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं। और उसके बाद में घर के परिवार के जितने भी सदस्य हैं, जो भी लोग हैं, उनके नाम की आपको एक एक जोड़ा लौंग माँ को अर्पण करनी है, जितने भी सदस्य हैं। अगर सब सदस्य अलग अलग हैं, अगर वो सब आकर के अपनी अपनी जोत माँ, जोत में माँ को लौंग अर्पण करे तो अति उत्तम है। और अगर वो उपस्थित नहीं है तो जिस व्यक्ति ने जोत प्रकट की है उसके द्वारा एक एक लौंग का जोड़ा सभी सदस्यों के नाम का उस जोत में माँ को अर्पण करना चाहिए। उसे करने के बाद में आप उस जोत को माँ को दें, फिर स्वयं वो जोत लें और उस जोत को पूरे घर में घुमाने के बाद में वापस वहीं भगवती के सामने लाकर रख दें। वो जोत धीरे धीरे शांत हो जाती है। तो माँ उस जोत में जरूर प्रकट होती है। वो माँ ज्वाला का स्वरूप होती है, ज्वाला जी का। तो ये अंतिम कार्य करना है। इसके बाद आपकी एक दिन की पूजा संपूर्ण होती है। और इसी प्रकार से इसी विधि के द्वारा आपको अपने नौ दिन की पूजा कर लेनी है। उसके बाद जब आपके व्रत संपूर्ण हो जाएंगे, जिनके यहाँ अष्टमी पूजन होता है कन्याओं का, उनको अष्टमी को करना है। जिनके यहाँ नवमी के दिन होता है उनको नवमी को करना है। उसके बाद में जो नारियल आपने रखा हुआ था कलश के ऊपर, उसको आपको तोड़ना है और उसके दो भाग करने हैं। आधा तो भगवती माँ के चरणों में रखना है और आधा आपको कन्याओं में वितरित कर देना है। और जो भगवती के चरणों में आधा भाग आपने रखा हुआ है वो आपके घर परिवार के सदस्यों के लिए प्रसाद स्वरूप होता है माँ भगवती का, तो वो आपको ग्रहण करना है। इसी की तरह आपके नवरात्र पूर्ण हो जाएंगे। और आप देखेंगे, अगर आप इस विधि से पूजा करते हैं, ये बहुत ही लघु विधि है, इससे छोटी विधि कोई हो नहीं सकती। इस विधि के द्वारा अगर आप माँ भगवती की पूजा करेंगे नवरात्र में, तो आपको नवरात्र का संपूर्ण फल प्राप्त होगा और आपका कोई ना कोई एक कार्य भी जरूर बनेगा। ये मेरा वचन है। तो आप इस विधि से भगवती की पूजा करें, सेवा करें, आराधना करें। माँ तो केवल भाव की भूखी है। माँ को सामान से, भोग से, प्रसाद से कोई मतलब नहीं है। वो तो स्वयं सबको देने वाली है, हम उसे क्या दे सकते हैं। लेकिन केवल हमारे भाव ही हैं जो माँ भगवती के पास हमें ले जाने में मदद करते हैं। उनके द्वारा ही हम माँ के समीप होते जाते हैं। तो पूरे भाव के साथ आप अपने नवरात्रि का अनुष्ठान कीजिए। आशा करती हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। इसी तरह की जानकारी लेकर मैं फिर आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और विषय पर वीडियो बनाऊं तो आप अपना विषय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और साथ में जय माता दी जरूर लिखें।
तब तक के लिए मैं यही भगवती से प्रार्थना करती हूँ कि महारानी आपके भंडारे भरती रहे, आपको सदा खुश रखे। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।